Loksabha चुनाव के बीच ही विपक्ष के समर्थकों की भाषा बदलने लगी है। एक तरफ जहां PM Modi फ्रंट फुट से खेल रहे हैं, तो वहीं विपक्ष के लोग बैकफुट पर हैं। दर्शकों, विपक्ष के एजेंडे को आगे बढ़ाने वाले Rakesh Tikait को भी अंदाजा हो गया है कि आएंगे तो मोदी ही। ऐसा लग रहा है जैसे Rakesh Tikait को भी यकीन हो गया है कि PM Modi एक बार फिर केंद्र की सत्ता में वापसी करने जा रहे हैं। इसलिए अभी से ही Rakesh Tikait के कान खड़े हो गए हैं और अब वो प्लान बना रहे हैं कि फिर से Modi Sarkar बनी तो वो क्या करेंगे। Modi Sarkar का कहना है कि हम किसानों को बेहतर जीवन और आय देंगे, तो वहीं Rakesh Tikait का कहना है कि ये सब झूठ है। लेकिन Rakesh Tikait को भी पता है कि अब उनकी काठ की हंडी नहीं चढ़ने वाली है। अब वो जल्द ही धराशायी होने वाले हैं। उन्होंने लोगों को खूब बरगला लिया, लेकिन जैसी प्रचंड लहर मोदी के नाम और काम पर है, उससे उनको भी अंदेशा हो गया है कि आएंगे तो मोदी ही, मोदी के अलावा कोई नहीं आ सकता है। क्या है खबर, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल अपने आप को किसान नेता कहने वाले Rakesh Tikait फिर से माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि फिर से Modi Sarkar के बनने के बाद उन्हें क्या करना है। विपक्ष के एजेंडे पर काम करने वाले Rakesh Tikait ने अभी से ही किसानों को भड़काना शुरू कर दिया है। Rakesh Tikait ने Loksabha चुनाव के बाद बड़े आंदोलन की चेतावनी दी है। Tikait ने कहा है कि Loksabha चुनाव खत्म होने के बाद देश के किसान एकजुट होकर किसानों के मुद्दों पर आंदोलन करेंगे। उन्होंने कहा है कि आंदोलन की रूपरेखा चुनाव बाद तैयार की जाएगी। सभी किसान संगठन के नेताओं से बातचीत के बाद आगे की रणनीति बनाई जाएगी, क्योंकि आंदोलन से किसानों का भला होगा, किसी राजनीतिक दलों से नहीं। Tikait ने आगे कहा कि अभी आंदोलन की कोई तारीख निर्धारित नहीं हुई है, जल्द ही बड़ा फैसला लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि 4 जून को नतीजे घोषित होंगे, पहले पता चले कि केंद्र में किस पार्टी की सरकार बन रही है, फिर उनसे किसानों के मुद्दों पर बातचीत किया जाएगा। सरकार हमारी मांगे मान ली तो बहुत अच्छा, नहीं तो देश में एक बड़ा आंदोलन किया जाएगा, जहां देश के सभी किसान इकट्ठा होंगे। Rakesh Tikait ने किसानों से अपील करते हुए कहा है कि अपने आंदोलन पर ध्यान देना है। Rakesh Tikait ने कहा कि Loksabha चुनाव में किसान अपनी मर्जी से कहीं भी वोट करें, लेकिन नोटा के बटन का प्रयोग ना करें। वहीं Rakesh Tikait ने PM Modi के मोदी की गारंटी पर तंज कसते हुए कहा है कि मोदी नाम का कोई व्यक्ति इस देश में नहीं है, मोदी नाम एक टाइटल है। इसके साथ ही Rakesh Tikait ने भाकियू के पदाधिकारियों को नसीहत देते हुए कहा है कि अधिक से अधिक सदस्य बनाकर किसानों को संगठन से जोड़ना होगा। तो देखा आपने कैसे Rakesh Tikait अभी से ही आंदोलन की बात कर रहे हैं। सब जानते हैं कि Rakesh Tikait BJP के खिलाफ ही आंदोलन करते हैं। अगर Rakesh Tikait को जरा सा भी अंदाजा होता कि केंद्र में विपक्षी इंडी गठबंधन की सरकार बनने वाली है, तो वो अभी से ही खुलकर BJP को हराने के लिए मैदान में आ जाते, जैसे उन्होंने यूपी के विधानसभा चुनाव के दौरान किया था। क्योंकि उस दौरान Rakesh Tikait को लग रहा था कि उनके कहने पर किसान BJP के खिलाफ वोट करेंगे, जिससे योगी सरकार की वापसी नहीं होगी। लेकिन इस बार Rakesh Tikait अपनी वो गलती दोहराना नहीं चाहते हैं, इसलिए ही इस बार Rakesh Tikait किसानों को अपनी मर्जी से और अपनी पसंद की राजनीतिक दल को वोट करने के लिए कह रहे हैं कि BJP की सरकार आ रही है, इसलिए वो फिर से आंदोलन करने के लिए अभी से ही माहौल बना रहे हैं। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।